हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं agronomy. अगर हम agronomy में बात करें तो आज हम लोग पढ़ेंगे horticulture के बारे में। देखो agronomy जो इलेवेंथ की है, मतलब कक्षा ग्यारह की, वो भी दोस्तों चालू है, ठीक है। उसके बाद में कक्षा बारह की भी मैंने चालू कर दी है, ठीक है। इसमें जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ये जो वीडियो आप लोगों के लिए रहेंगे ये यूपी कैटेट आईसीआर बीएचयू के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, बोर्ड के लिए तो हैं ही, लेकिन इसके साथ साथ में दोस्तों उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे horticulture. भाई जब हम पढ़ रहे हैं agronomy के अंतर्गत horticulture के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। जैसे एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर एक ब्रॉड टर्म है, ठीक है, उसमें एनिमल हस्बेंड्री मतलब पशुपालन विज्ञान भी आता है। ऐसे ही जो हमारी agronomy है उसी में दोस्तों आपने देखो अपने सीनियरों से तो सुना होगा कि agronomy में बहुत स्कोप है, horticulture में बहुत स्कोप है। तो ऐसे ही दोस्तों horticulture की भी और और ब्रांचेस हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, मतलब शाखा है, है ना। horticulture की भी शाखा है, तो स्कोप तो है लेकिन इसका सिलेबस भी बहुत बड़ा है। ऐसे ही agronomy भी दोस्तों क्या है, मतलब स्कोप बहुत है लेकिन क्या है, सिलेबस बड़ा है। ये बात तो आप सभी लोगों ने सुनी ही होगी। तो हम बात करते हैं horticulture की। अगर मैं बात करूं horticulture की तो ये दो शब्दों से मिलकर बना है। कौन कौन से दो शब्द हैं? एक तो है हर्टस, दूसरा है कल्चर, या इसको कल्चरा भी बोला जाता है। आपको याद क्या रखना है, horticulture दो शब्दों से मिलकर बना है, हर्टस प्लस कल्चर। और ये शब्द दोनों कौन से हैं, तो ये लैटिन शब्द हैं। ओके, ये क्वेश्चन दोस्तों जैसे एंट्रेंस एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछ लेते हैं कि horticulture के पिता कौन है, फादर ऑफ ए horticulture, तो एम एच मेरी गौड़ा। ये एम एच मोरी गौड़ा क्या है दोस्तों, ये horticulture के पिता हैं। horticulture के पिता कौन है, एम एच मेरी गौड़ा। देखो और एक बात बता दें, ये आईसीआर में प्रोफेसर थे, horticulture के जो पिता थे। और एक बात आप सभी लोगों को और भी ध्यान रखनी है कि जो पिता होते हैं इनको बहुत ज़्यादा याद रखा करिए, जिससे कि है कि क्वेश्चन ज़्यादातर एंट्रेंस एग्जाम में यहीं से पूछ लिए जाते हैं कि horticulture क्या है, तो हॉर्टस प्लस कल्चर से मिलकर बना है। शब्द कौन सा है, लैटिन शब्द है। horticulture के पिता कौन है, तो एम एच मेरी गौड़ा है। अब हम डिफिनेशन की बात करेंगे, horticulture की डिफिनेशन क्या होती है, तो उद्यान विज्ञान। देखो इसको हिंदी में बोला जाता है उद्यान विज्ञान, लेकिन आप सभी लोग horticulture शब्द ध्यान रखिएगा। ओके, विज्ञान की वह शाखा है, मतलब यह एक विज्ञान है जिसमें सब्जियों, फलों, शोभाकारी पौधों की उत्पादन संबंधी विभिन्न क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। अब एक एक चीज समझेंगे, अभी मैं आगे जाके बताऊंगा। देखो अब सब्जियों का अध्ययन किया जाता है, जितनी भी सब्जियां आती हैं, ठीक है, मार्केट में और हमारे घरों में खाई जाती हैं, उन सारी सब्जियों का अध्ययन horticulture के अंतर्गत किया जाता है। और फलों का भी, जो फ्रूट्स होते हैं उनका भी अध्ययन किसमें किया जाता है, horticulture के अंतर्गत।
अब आप सभी लोगों को ये शब्द दिखाई दे रहा हो शोभाकारी। शोभाकारी का मतलब क्या होता है? देखो आप लोग शहर में जाते होंगे, ठीक है, अगर हम बात करें नेचुरल, अगर शोभा की बात करें तो दोस्तों गांव में ही देखने को मिलती है, लेकिन अगर हम जब शहर जाते हैं तो शहर में देखते हैं कि बड़े-बड़े खूब मकान बने होते हैं, ठीक है, और उन मकानों के आगे जैसे अशोक का पेड़ ले लो, और जैसे फूल वाले जो फूल बूटे होते हैं वो लगा के वो लोग रखते हैं गमले में, तो वो किस लिए होते हैं? वो शोभा बढ़ाने के लिए होते हैं, मकान की शोभा बढ़ाने के लिए। तो ऐसे जो पौधे होते हैं उनको शोभाकारी बोला जाता है। इनकी जो वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है, चाहे इनके इसमें कौन सा रोग लग रहा है, कैसे इसका उत्पादन बढ़ाना है, इन सारी चीज़ों का जो अध्ययन होता है वो horticulture के अंतर्गत किया जाता है। अब हम लोग बात करेंगे horticulture की शाखाएं, ब्रांचेस ऑफ ए horticulture. देखो इनकी शाखाओं की अगर हम बात करें तो शाखाएं कई हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम के तौर पे, बोर्ड का एग्जाम हो या आप किसी भी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे पोमोलॉजी। पोमोलॉजी को बस एक ऐसे तुम समझ लीजिए कि पोमोलॉजी जो है वो दोस्तों इसके अंतर्गत हम फलों का अध्ययन करते हैं, फ्रूट का अध्ययन करते हैं, बस सिंपल सी बात है, फलों का अध्ययन किया जाता है पोमोलॉजी में, ठीक है। अगर हम ओलोरिकल्चर की बात करें तो इसमें दोस्तों सब्जियों का अध्ययन किया जाता है। अगर कोई पूछ देता है कि ओलोरिकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है तो सब्जियों का अध्ययन किया जाता है। अगर हम बात करें फ्लोरिकल्चर तो फ्लोरिकल्चर के अंतर्गत फूलों का अध्ययन किया जाता है, अर्थात फ्लावर का अध्ययन किया जाता है। देखो एक बात बता दें कि जैसे हमारा इंडिया है, ठीक है, हमारा भारत देश है, तो हमारे भारत देश में ओलोरिकल्चर, पोमोलॉजी, ठीक है, इनके अलावा दोस्तों सबसे ज़्यादा अगर स्कोप की बात करें तो इसमें है फ्लोरिकल्चर में स्कोप है। कैसे स्कोप है? आप अगर जैसे कि कोई भी जैसे किसी का जन्मदिन है, ठीक है, आप पार्टी में गए हैं, उसके लिए गिफ्ट लेके जाना है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, जैसे कि फ्लावर देना है या कुछ भी मतलब फ्लावर देना है तो फ्लावर हम मार्केट से लेते हैं, ठीक है। अगर आप मार्केट में जैसे फ्लावर लिए तो वहाँ पे क्या है आपको देगा चालीस रुपये का, तो वो लोग मतलब जैसे आप लोग क्या बोलोगे, जैसे आप लोग क्या बोलोगे कि ये चालीस रुपए का, कैसे चालीस रुपए का, हम अभी बगीचे से जाते वहाँ से फ्री में तोड़ के लेके आ जाते। तो भाई एक बात बताइए, फ्लोरिकल्चर जब उसने मतलब कि स्टार्ट किया उसमें कितनी लागत लगी, फिर उसके बाद में क्या हुआ, उसको रेफ्रिजरेटर में जो दोस्तों रखा जाता है, संरक्षण किया जाता है, रेफ्रिजरेटर में संरक्षण करके फिर उसको मार्केट तक ले जाना, उसकी पैकिंग करना, ठीक है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में जितना दोस्तों खर्चा आ रहा है डीजल पेट्रोल का, वो सारा लगा के भाई चालीस रुपए का तो फूल हो ही जाएगा। तो आप लोगों को क्या लगा, ये महंगा लगा। तो कहने का मतलब है फ्लोरिकल्चर में और ब्रांच से ज़्यादा क्या है, इसमें स्कोप ज़्यादा है। ओके, आशा करता हूँ चीज़ समझ में आई होगी। अगर हम फ्रूट प्रिजर्वेशन की बात करें, फ्रूट प्रिजर्वेशन की बात करें तो इसमें क्या है, जैसे फल हो गए, फूल हैं, सब्जियां हैं, इनका सबका संरक्षण किया जाता है, फूलों का भी संरक्षण किया जाता है, ठीक है। इनका लंबे समय तक तो नहीं हो पाता, लेकिन शॉर्ट टाइम के लिए इनका भी संरक्षण किया जाता है। देखो होता क्या है, अभी मैं बताऊंगा कि फल को संरक्षण कैसे करता है, वो आगे बातें होती रहेंगे, लेकिन अभी के लिए समझ लीजिए। जैसे कि फलों की तोड़ाई हो गई, सब्जियों की तोड़ाई होगी। अब हरी सब्जियां हैं, अगर उनको मैं ऐसे रख दूंगा, मतलब कि ऐसे ही उनको हम संरक्षण नहीं करेंगे अच्छी तरीके से, जहाँ पे संरक्षित किया जाता है, प्रॉपर टेम्परेचर दिया जाता है, तो वो सब्जियां और फल खराब हो जाएंगे। तो उनको प्रॉपर टेम्परेचर देके जो संरक्षण किया जाता है उसी को फ्रूट प्रिजर्वेशन बोला जाता है। आशा करता हूँ चीज़ समझ में आई होगी। ओके, अब हम लोग बात करेंगे father of a systematic pomology. Systematic pomology की अगर हम बात करें तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे तुमको ये याद रखनी है कि पोमोलॉजी के पिता कौन है, तो डी कंडोले हैं। ठीक है, डी कंडोले क्या है, पोमोलॉजी के पिता हैं, ये चीज याद रखनी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों है। ठीक है, ये चीज याद रखना, सुनहरी क्रांति के पिता कौन है, doctor K L Chadha. Okay, अब एक बात और यहाँ पे समझ लीजिए, सुनहरी क्रांति और जितनी भी क्रांति और भी हैं उन पे मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, वो आप सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ओके, और दोस्तों पढ़ाई कर रहे हो तो पढ़ाई करते रहना, डेली का डेली दोस्तों टारगेट अपना पूरा करते रहिए और अच्छी तरीके से आप लोगों की तैयारी भी हो जाएगी। जब आप लोग एंट्रेंस एग्जाम, देखो जो बच्चा फर्स्ट ईयर से ही स्टार्ट कर देगा, ठीक है, अच्छी तरीके से पढ़ाई करके उसी को एंट्रेंस एग्जाम में दोस्तों मतलब कि एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई कर पाता है। अन्यथा ऐसे जो होते हैं ना, एक दो महीने में हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, तो कुछ भी नहीं होता है। खैर छोड़िए, अब मैं बात करता हूँ फल की। अब फल क्या होता है, इसकी देखो डिफिनेशन में लिखा है परिपक्व अंडाशय ही फल कहलाता है। अब देखिए ओवरी को बोला जाता है अंडाशय। आप सभी लोगों को देखो ये चीज दिख रही होगी पूरी, ठीक है, ये देखो पीला पीला कलर का दिख रहा है, ये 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 दोस्तों क्या होता है, अंडाशय होता है। जब ये परिपक्व हो जाएगा, मतलब कि पक जाएगा, तो उसी को बोला जाता है फल। क्या बोला जाता है, फल। तो याद रखना, जो परिपक्व अंडाशय होगा उसी को क्या बोला जाता है, फल। ओके, इसको इंग्लिश में ओवरी बोला जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं बीज की। अब बीज क्या होता है, परिपक्व बीजांड ही बीज कहलाते हैं, परिपक्व बीजांड। अब देखिएगा ये आप लोगों को ओव्यूल्स लिखा दिख रहा है, ओव्यूल्स मीन्स होता है बीजांड। देखो आप अगर देखेंगे तो ये देखो छोटे छोटे दाने जैसी संरचना दिख रही होगी, ये ये होता ओव्यूल, ठीक है, मतलब बीजांड होता है। जब ये पूरी तरीके से पक जाएगा, ठीक है, ये वाला पार्ट जब पूरी तरीके से पक जाएगा तो इसको बोला जाता है बीजांड, ठीक है, और बीज बोला जाता है। जब बीजांड पूरी तरीके से, मतलब ओव्यूल पूरी तरीके से ये पक जाएगा तो इसको बोला जाता है बीज, ठीक है। और जब ये पीले कलर वाला जो मैंने बताया है, मतलब अंडाशय पूरी तरीके से परिपक्व अर्थात पक जाएगा तो उसको बोला जाता है फल। ओके, तो आशा करता हूँ चीज़ समझ में आई होगी। तो फल क्या होता है, अक्सर बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि फल और बीज में क्या होता है। तो जब अंडाशय आपका परिपक्व हो जाएगा तो उसको फल बोला जाता है, जब बीजांड परिपक्व हो जाता है तो वो बीज कहलाता है। ओके, बाकी जो दोस्तों इसमें पार्ट आप सभी लोगों को दिख रहे होंगे, जब बॉटनी में दोस्तों पढ़ाया जाएगा वहाँ पे तब ये चीज़ें समझ में अच्छी तरीके से समझाई जाएंगी, लेकिन अभी यहाँ पे मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे खिचड़ी हो जाएगी, आप सभी लोगों को समझ में अच्छी तरीके से नहीं आएगा। तो आप इतना समझ लीजिए लीजिए कि इंपॉर्टेंट आप दोनों के लिए, आप सभी लोगों के लिए अभी के लिए इंपॉर्टेंट सिर्फ ये दो चीज़ें हैं, ठीक है। ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर इसमें कंफ्यूजन भी रहता है। ओके, तो आशा करता हूं दोस्तों फल भी समझ में आ गया होगा, बीज भी समझ में आ गया क्या होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं पार्ट्स ऑफ ए फ्रूट। देखो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि किस फल का कौन सा भाग खाने योग्य होता है, है ना। तो यूपी कैटेट और एंट्रेंस एग्जाम में अक्सर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तभी पहले आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि एक फल के अंदर कौन कौन से भाग होते हैं। तो कौन से होते हैं तो पढ़ लेते हैं। सबसे पहला है एपिकार्प। देखो एपिकार्प होती है जो आउटर ये स्किन आप सभी लोगों को दिख रही होगी, ये ये जो बाहर वाला है इसको बोला जाता है एपिकार्प, मतलब बाहरी परत। ओके, मीजोकार्प, अगर हम मीजोकार्प की बात करें तो ये वाला पार्ट है, पीला वाला दिख रहा होगा, इसको बोला जाता है दोस्तों मीजोकार्प। इसको दोस्तों खाया भी जाता है, इसको खाने योग्य पार्ट ये होता है, जैसे मैंगो में है तो यही पार्ट खाया जाता है मीजोकार्प। ओके, अब हम बात करें इंडोकार्प। इंडोकार्प की बात करें तो ये वाली आप सभी लोगों को दिख रही होगी इंडोकार्प, मतलब ये दोस्तों ये वाली जो लेयर है, ये परत जो दिख रही है, इसी को बोला जाता है इंडोकार्प। ओके, अब एम्ब्रियो, एम्ब्रियो मीन्स होता है भ्रूण। अब देखियो जहाँ पे छोटा बच्चा जैसे नवजात जैसे शिशु होता है भाई, भ्रूण होता है ना एम्ब्रियो, उसी से बनता है। ऐसे ही इसके अंदर भी होता है, जो फ्रूट होते हैं उसके अंदर एम्ब्रियो पाया जाता है, उसी एम्ब्रियो के द्वारा दोस्तों क्या बनता है, बेबी प्लांट बनता है। आशा करता हूँ समझ में आया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं इंडोस्पर्म। इंडोस्पर्म क्या होता है दोस्तों, जो फूड स्टोर होता है। जैसे यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है इसके अंदर फूड स्टोर होता है जिस समय पे बेबी प्लांट निकलता है, ठीक है, जब अंकुरण करता है बीज के द्वारा, तो वहाँ पे जो उसको न्यूट्रिशन जहाँ मिलता है, जो न्यूट्रिशन जहाँ से लेता है वो इंडोस्पर्म से ही लेता है। मतलब इंडोस्पर्म में भोजन इकट्ठा होता है, वहीं से वो अपना न्यूट्रिशन ले लेता है और अपनी ग्रोथ कर देता है। अर्थात न्यूट्रिशन मीन्स होते हैं पोषक तत्व। ओके, तो पोषक तत्व तो कहाँ से लेते हैं, इंडोस्पर्म से, तो ये याद रखना। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं सीड कोट। अब देखिएगा ये जो आप लोगों को कलर दिख रहा है इस तरीके का, ठीक है, देख पा रहे होंगे, तो इसको जो पूरी तरीके से ये सीड है, ठीक है, इसके अंदर एम्ब्रियो, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। तो इसके अंदर दोस्तों क्या है, ये ढका हुआ होता है। भाई हर एक जो भाई बेबी होता है, बेबी भाई किसी ना किसी चीज से ढका होगा, तो जो ढका होता है तो उसी को बोला जाता है इसके अंदर सीड कोट। ऊपर बीज को ढके हुए जो परत होती है, आप लोगों ने देखा होगा बादाम, ठीक है, बादाम के ऊपर क्या होता है कि एक परत जैसी जमी होती है, उसी को बोला जाता है सीड कोट। आशा करता हूं दोस्तों चीज समझ में आई होगी। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं बीज के हिस्से, अंकुरण व वितरण। अब क्या होता है, देखो अभी मैंने यहाँ पे एम्ब्रियो बताया था अर्थात भ्रूण, और यहाँ पे मैं एम्ब्रियो इसलिए अलग से बता रहा हूँ, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये एम्ब्रियो होता है अर्थात भ्रूण होता है। और देखो एक चीज और समझ लीजिए, अगर हम बीज और अनाज की बात करें, जो अनाज होता है वो दोस्तों खाने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। भाई अनाज भी बीज हो सकता है, लेकिन यहाँ पे चीज़ समझिएगा अनाज क्यों नहीं बीज हो सकता है, क्योंकि उसके अंदर सबसे बड़ी बात होती है बीज के अंदर देखा जाता है कि एम्ब्रियो, क्या जिंदा एम्ब्रियो है वो दोस्तों जर्मिनेट होगा, मतलब जम पाएगा, ग्रोथ करेगा। और अनाज में ये सारी चीज़ें नहीं देखी जाती, बस ये देखा जाता है कि जो अनाज के जो दाने होते हैं वो बढ़िया एकदम अच्छे क्वालिटीदार हैं, बस उनको खाने योग्य कर लिया जाता है। लेकिन बीज जो होता है वो कभी भी, देखो बीज तो खाने योग्य हो सकता है, लेकिन अनाज कभी भी बीज नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता है ये चीज़ इसलिए दोस्तों बता रहा हूँ कि इम्पॉर्टेंट है। इन देखो होता क्या है बीज में, क्योंकि इसके अंदर एम्ब्रियो अर्थात भ्रूण देखा जाता है, इंपॉर्टेंट होता है कि अगर भ्रूण नहीं है, अगर उसका जिंदा, तो दोस्तों वो बेकार बीज है। ऐसे ही अनाज के अंदर नहीं देखा जाता है, अनाज में सिर्फ देखा जाता है एक हष्ट पुष्ट सीड हो, मतलब कि सीड हो, हो मतलब जो दाने होते हैं, ग्रेन होते हैं, वो हष्ट पुष्ट होने चाहिए, उसी को दोस्तों खा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब जैसे क्या है, बीज को तो हम अनाज में रख सकते हैं, लेकिन अनाज में तो नहीं, अनाज बीज नहीं हो सकता है। आशा करता हूँ चीज़ समझ में आई होगी। और ये जो पीला कलर का दिख रहा है, इसमें दोस्तों जो पोषक तत्व होते हैं वो स्टोर किए जाते हैं, ये पूरा, ठीक है। और ये ऊपर का ये सीड कोट होता है, मैंने सीड कोट पहले ही बता दिया। तो ये ऊपर वाला जो है ये सीड कोट हो गया, और इसके अंदर फूड स्टोर होता है। जब छोटा सा बच्चा या दोस्तों नवजात शिशु अपनी माँ के अंदर होता है, जो उसको न्यूट्रिशन उसकी माँ के द्वारा मिलता है, ठीक है। ऐसे ही क्या होता है, एक एम्ब्रियो जो होता है ये भी एक बेबी प्लांट होता है, छोटा सा बच्चा की तरीके से होता है, और उसको जो न्यूट्रिशन होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, वो यही फूड स्टोर से ही मिलते हैं इसको। ओके, आशा करता हूँ दोस्तों चीज़ें समझ में आई होंगी। अब हम लोग बात करेंगे फल के प्रकार, टाइप्स ऑफ ए फ्रूट। देखो फल कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। संरचना के आधार पे अगर देखा जाए तो फल दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सत्य फल और एक होता है असत्य फल। अब हम अगर बात करें सत्य फल की, मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि परिपक्व अंडाशय ही सत्य फल का निर्माण करते हैं, जैसे आम है, पपीता है, वेर है। अब देखो मैंने अभी बताया था कि ओवरी होती है, वो जब पक जाती है पूरी तरीके से, उसी को दोस्तों क्या बोलते हैं, फल बोलते हैं। तो ऐसे ही जब अंडाशय वही जो ओवरी होगी वो परिपक्व हो जाएगी, वही किसका निर्माण कर लेगी, सत्य फल का निर्माण करेगी। ओके, आशा करता हूँ चीज समझ में आ रही होगी। और ये तीनों एग्जाम्पल हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ये अक्सर पूछे जाते हैं। आम, पपीता, वेर, ये दोनों तीनों जो दोस्तों होते हैं वो सत्य फल ही होते हैं। अब हम बात करें असत्य फल। असत्य फल क्या होगा, अंडाशय को छोड़कर, मतलब ओवरी को छोड़कर, ठीक है, इसको छोड़कर, ठीक है, पुष्प के अन्य भाग। अब कौन कौन से अन्य भाग हो सकते हैं, दलपुंज हो सकता है, पुमंग है, दलपुंज, पुष्पासन से बनने वाले फल असत्य फल कहलाते हैं या उनका निर्माण करते हैं। अब देखो पीछे आप स्लाइड में दिखाते हैं तभी आप लोगों को समझ में आएगा। पीछे चलते हैं थोड़ा, देखो इसको छोड़कर, इसको छोड़ ही दो, इसके अलावा दोस्तों यहाँ से मान लो, मान लो ये है, ठीक है, पेटल्स हैं, स्टिग्मा है, स्टाइल है, ठीक है, सेपल है, तो इनकी, इनसे कई अगर फल का निर्माण होगा, ठीक है, तो वो असत्य फल कहलाएगा, इसको छोड़कर, ठीक है, ओवरी मतलब अंडाशय को छोड़कर। अगर अंडाशय को, अंडाशय से फल का निर्माण हो रहा है, ये अंडाशय है, इससे अगर फल का निर्माण हो रहा है तो वो सत्य फल कहलाएगा। अगर इसके अलावा किसी से भी निर्माण हो रहा है फल का तो वो असत्य फल कहलाता है। ओके, आशा करता हूँ चीज़ समझ में आई होगी। तो ये दोस्तों आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे एग्जाम्पल कौन कौन से, सेब, अमरूद, नाशपाती, और ये तीनों अक्सर पूछे जाते हैं क्योंकि जिस टाइम पे मैंने एंट्रेंस एग्जाम दिया था तब उसमें नाशपाती आई थी कि नाशपाती सत्य फल है या असत्य फल है, ठीक है, तो वहाँ पे असत्य फल होता है क्योंकि ये दोस्तों है, ये फ्लावर के अंडाशय को छोड़कर अन्य भाग से विकसित होती है, तो इसको बोला जाता है असत्य फल। ओके, आशा करता हूँ दोस्तों चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप सभी लोगों को हमारा WhatsApp नंबर मिल जाएगा, वहां से आप लोग अपना क्वेश्चन भेज सकते हैं और पूरी जानकारी ले सकते हैं कि इसमें क्या डाउट है। और डाउट कभी भी अपने माइंड में मत रखा करिए, कहीं कॉपी पेन लेके नोट कर लो और आसानी से आप हमारे WhatsApp पे दोस्तों भेज सकते हैं और वहाँ से आप सभी लोगों को आंसर मिल जाएगा। Thank you for watching.